हेलो, गुड आफ्टरनून। और ये दोपहर का रेसिपी बनने के लिए तैयार। आज मैं मसालेदार पनीर बनाई हूँ जो आप सबों को दिखाई पड़ रहा है। और ये पनीर जो है करीब दो घंटे में मेरा बनके तैयार हो गया था। और इसे मैं छोटे-छोटे टुकड़ों में काट ली हूँ, है ना। और आज जो है वो मैं आ, मटर पनीर नहीं बना रही हूँ, बल्कि कुछ तो बना रही हूँ, छोले पनीर बना रही हूँ। कितने लोग जानते हैं छोले पनीर, है ना। छोले पनीर अधिकतर पनीर के साथ मटर पनीर ही कहा जाता है, छोले पनीर बहुत कम बोला जाता है। लेकिन मुझे आज इच्छा थी कि मैं छोले पनीर बनाऊं, ठीक है। और पनीर को मैंने थोड़ा फ्राई कर लिया है, जिस तरीके से आप सबों को दिखाई पड़ रहा है वो इसलिए कि फ्राई करने से क्या होता है कि उसमें एक अच्छा सौंधापन आता है और बच्चे इस तरह ज़्यादा पसंद करते हैं। और बच्चों को जो पसंद है उस तरह बनाना मुझे भी अच्छा लगता है। और फ्राई हो जाने के बाद थोड़ा नमक और गुनगुना पानी में मैं पनीर को निकाल ले रही हूँ, वो इसलिए कि ऐसे करने से पनीर जो है वो मुलायम रहता है। तो ये पहले दफ़े है और ये दूसरी दफ़े मैं पनीर को फ्राई कर रही हूँ। और ये दूसरी दफ़े भी पनीर जो है वो फ्राई हो चुके हैं, जिस तरीके से आप सबों को दिखाई पड़ रहा है। और इसे फ्राई होने के साथ साथ मैं और भी दूसरे काम को करते ही जा रही हूँ। और अपने और तेल में कुछ खड़े मसाले, गरम मसाले मैं दी हूँ और साथ ही साथ तेज़पत्ता दे दी, प्याज दे दी, है ना। और इन सब के अच्छी तरह से चटक जाने और भुन जाने के बाद और अच्छी तरह से भुन जाए उसके लिए मैं थोड़ा इसमें नमक भी दे दे रही हूँ, ताकि प्याज जल्दी से क्या हो जाए, गुलाबी हो जाए, है ना। और सब के भुन जाने के बाद जो मसाला मैं तैयार करके रखी थी, पोस्ता, बादाम और थोड़ा धनिया और जीरा, मैं उन सबको, मिर्चा, अदरक, ये सब सब कुछ, ठीक है। और उसके साथ ही साथ थोड़ी हल्दी और कश्मीरी लाल मिर्च, ताकि उसमें कुछ रंग अच्छा आ जाए, ये सब मैं दे करके अच्छी तरह से इसे भून ली हूँ। अब ये मसाला से जो है वो तेल छोड़ने लगा है और इन सब के अच्छी तरह से भुन जाने के बाद मैं उसमें टमाटर प्यूरी जो बना करके रखी थी उसे मैं मिला दी हूँ। और सब के बहुत अच्छी तरह से भून जाने के बाद, क्योंकि मसाला जब अच्छी तरह से भून जाता है उसमें से खुशबू आते हैं तो सब्जी में भी अच्छा स्वाद आता है। और जिस तरीके से मैं बोली थी कि आज मैं छोले पनीर बना रही हूँ, तो छोले जो है वो मैं बॉईल करके रख ली थी और मसाला के भून जाने के बाद मैं छोले इसमें मिला रही हूँ, जिस तरीके से आप लोगों को दिखाई पड़ रहा है। और छोले को भी बहुत अच्छी तरह से भून लेने के बाद उसमें से अच्छा खुशबू आने लगा, तब मैं उसमें पानी ज़रूरत के हिसाब से दे दी हूँ। और जब इसमें पानी मैं दे दी, उसके साथ ही साथ मैं पनीर भी इसमें मिला दी हूँ, ठीक है ना। और आप लोग सब कैसे बनाते हैं बतलाइएगा ज़रूर, ठीक है। और जब तक सब्जी बन रहा था तब तक सर जी भी ड्यूटी से आ गए थे, है कि नहीं। और मैं उसे उनसे नहीं मिलवाई, पर आ गए थे। चलिए इसके साथ ही आज का ये छोले पनीर वाला रेसिपी आप सबों को कैसा लगा आप लोग बतलाइएगा, कमेंट करके बतलाइएगा ज़रूर। हाँ, और आप लोग सब कैसे बनाते हैं ये भी बतलाइएगा ज़रूर। और मैं थोड़ा नमक टेस्ट कर ली थी, नमक थोड़ा कम था तो थोड़ा और मैं नमक दे दी हूँ। और इसके साथ ही आज का ये ब्लॉग का अंत करती हूँ। और आप लोगों को यदि पसंद आता है तो आप लोग उसे लाइक, शेयर और कमेंट कर दीजिएगा। और नए आने वाले फ्रेंड्स हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर से कर दीजिए। फिर मिलेंगे किसी नई कहानी के साथ, किसी नए अंदाज के साथ। तब तक के लिए मैं आप लोगों से विदा लेती हूँ। Bye bye. और दोपहर का समय हो गया था, खाने का समय हो गया था, सर जी भी पहुंच चुके थे। तो ये पनीर जो है अभी खौल ही रहा है। चलिए बाय।